एक जंगल में एक दुष्ट और लालची भेडिया रहता था, एक दिन उसने एक हिरन का शिकार किया, शिकार के बाद पर वह अपने लालच पर नियंत्रन नहीं रख पाया और जल्दी जल्दी उसे खाने लगा, इस जल्दी बाजी में एक हटी उसके गले में अटक गई, हट में उसने किसी से सहायता लेने का विचार किया, वह सोचने लगा कि ऐसा कौन है, जो उसके गले से हटी का टुकड़ा निकाल सकता है, कुछ देर सोचने पर उसे सारस का ध्यान आया, सारस की लंबी गर्दन और चोंच थी, वह उसके मूँ में अपनी चोंच गुसा कर आसान निकाल दोगे, मैं तुम्हारा बहुत अहसान मंद रहूंगा और तुम्हें उच्चती नाम भी दूंगा, पढ़े, दो बक्रियों की कहानी, The Two God's Story in Hindi, सारस पहले तो भेड़े के मूँ में अपनी चोंच डालने से दरा, लेकिन बाद में उसे भेड़े पर दया आ गया और वह तैयार हो गया, भेड़े मूँ खोल कर खड़ा हो गया और सारस ने उसमें अपनी चोंच डाल दी, लेकिन उसकी चोंच हटी तक नहीं पहुँच पाई, तब उसे अपनी आधी गर्दन भी भेड़े के मूँ में गुसानी पड़ी, सारस की गर्दन मूँ में जाते ही ल पहमन मारकर रह गया। कुछ ही देर में सारस ने उसके गले से हटी निकाल दी। हटी निकलते ही भेढिया जाने लगा। न उसने सारस को धन्यवाद दिया नहीं इनाम। सारस ने उसे रोप कर कहा। मेरा इनाम कहा है। तUFF ने कहा था कि तुम इस काम के बदले मुझे इनाम भीडिया बोला एक भीडिये के मुँँ में अपनी गर्दन डाल कर भी तुम सही सलामत हो क्या ये तुम्हारा इनाम नहीं